बच्चों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग क्या करने वाले हैं, तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ मैथमेटिक्स पार्ट टू का प्रॉब्लम सेट फोर, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट किया जाए। देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर वन। इसमें क्या दिया है कि select the correct alternative for each of the following questions. मतलब यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए हैं, उसके नीचे चार ऑप्शंस दिए गए हैं। आपको क्या करना है, जो भी राइट आंसर है उसे आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है ना। तो फर्स्ट सब क्वेश्चन देखिएगा, the number of tangents that can be drawn to a circle at a point on the circle is dash. देखो बच्चों, यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, जैसे कि आपके पास एक सर्कल है, ये देखिए मैंने ये सर्कल ड्रॉ कर दिया, ठीक है, और सर्कल के ऊपर ना कोई पॉइंट है, कहीं पे भी है, समझ लीजिए कि यहाँ पर है, ठीक है। तो इस पॉइंट से आप कितने टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हो, कितने ड्रॉ कर सकते हैं बताइए। तो इस पॉइंट से हम लोग एक ही टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं, है ना, खाली बस एक, दो या तीन नहीं, समझ रहे हो कि नहीं। तो इसमें आंसर क्या होगा बच्चों, वन कहाँ पर है, देखो तीन दो, ये रहा आपका एक, यानी ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है। यहाँ पे लिख दीजिएगा वन। एक बार फिर से पढ़ो, आपको समझ में आएगा। देखो क्या लिखा है, the number of tangents that can be drawn to a circle at a point on the circle, यानी सर्कल के ऊपर जो पॉइंट है उससे हम लोग कितने टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं, तो ओनली वन, ठीक है, समझ गए। अब चलो दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। इसमें क्या दिया है कि the maximum number of tangents that can be drawn to a circle from a point outside it is. सुनिए अभी ध्यान से, यहाँ पे क्या बोला था, सर्कल के ऊपर पॉइंट था, लेकिन इसमें पॉइंट कहाँ पे है, तो देखो बच्चों ये रहा आपका सर्कल, ठीक है, और यहाँ पे क्या बोला गया है, पॉइंट कहाँ पे है, तो देखो पॉइंट है आउटसाइड द सर्कल, यानी सर्कल के बाहर यहाँ पर कहीं, ठीक है। तो ये पॉइंट से हम लोग ये सर्कल के ऊपर कितने टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं, तो याद है आप लोगों को हमने क्या देखा था, जैसे इस तरीके से मैंने इसको ज्वाइन कर दिया, ठीक है। तो ये वाले पॉइंट से हम लोग कितने टेंजेंट्स ड्रॉ कर सकते हैं बच्चों, तो देखो एक तो ऐसे जाएगा, दूसरा ऐसे जाएगा, मतलब कितने टेंजेंट्स हम बना सकते हैं, दो, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए, दो कहाँ पे है, तो ये रहा आपका राइट आंसर, ठीक है। समझ रहे हो कि नहीं मेरी बातों को, ध्यान से इसको पढ़ोगे ना आपको समझेगा। चलो अभी तीसरा वाला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें क्या दिया है कि triangle A B C is similar to triangle P Q R, मतलब दो ट्रायंगल्स हैं और ये दोनों के दोनों क्या है बच्चों, सिमिलर ट्रायंगल्स है। सिमिलर मतलब क्या होता है, उनका जो शेप रहता है ना बच्चों वो सेम रहता है, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं साइज की बात नहीं कर रही हूँ, शेप की बात कर रही हूँ। जैसे कि ये एक ट्रायंगल है तो इसी तरीके से एक और ट्रायंगल रहेगा, समझ रहे हो कि नहीं। मतलब ये छोटे बड़े हो सकते हैं लेकिन इनका जो शेप है ना बच्चों वो क्या रहता है, सेम रहता है, ठीक है। फिर यहाँ पे ये रेशियो दिया है A B upon P Q which is equal to seven upon five, ठीक है। तो फिर यहाँ पे लिखा है देन और ये डैश, तो बताइए यहाँ पर क्या आएगा? ये आएगा triangle A B C is bigger, या फिर triangle P Q R is bigger, या फिर both triangles will be equal, मतलब दोनों के दोनों इक्वल होंगे, या फिर हम ये बता ही नहीं सकते। तो देखो बच्चों, मैंने आप लोगों को क्या सिखाया था जब भी हम लोग प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे, तो उसमें मैंने आपको बताया था जैसे कि इन दोनों में से बड़ा कौन है, ये है ना, और इसके सामने कौन सा वाला सेगमेंट है, ए बी। तो ए बी जिस ट्रायंगल में आएगा वही ट्रायंगल क्या होगा बच्चों, बड़ा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा ए बी कौन से ट्रायंगल में आ रहा है, ये वाले ट्रायंगल में आ रहा है, यानी ट्रायंगल ए बी सी क्या होगा, बड़ा होगा, और पी क्यू आर क्या होगा, छोटा होगा, है ना। तो इसके लिए करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, ये वाला राइट आंसर होगा, है ना। Triangle A B C is bigger, यानी यही वाला ट्रायंगल बिगर होगा। हमको कैसे पता चला, तो ये रेशियो देख करके हमको समझ में आया, समझे। तो ये है बच्चों आपका राइट आंसर। यहाँ पे लिख लीजिएगा, क्या लिखेंगे, देखो अगर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है और इस तरीके से रेशियो है तो फिर triangle A B C is bigger, okay, triangle A B C is bigger, यही वाला ट्रायंगल हो जाएगा बड़ा, समझे कि नहीं। हाँ, तो बस ये हो गया बच्चों आपका फाइनल आंसर। देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर वन टू नहीं क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, और इसके तीनों सब क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो इसको आप लोग अपनी टेक्स्ट बुक में टिक कर लीजिए, फिर उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा बच्चों, ये है आपका क्वेश्चन नंबर टू। तो इसमें आपको क्या करना है, देखो क्या लिखा है कि draw a circle with centre O, यानी कि हमें यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसका सेंटर क्या होगा बच्चों, ओ होगा, ठीक है। ये लीजिए। फिर आगे क्या है, रेडियस कितना होना चाहिए, 3.5 सेंटीमीटर, यानी कि इसका जो रेडियस रहेगा यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होगा, 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, take point P at a distance 5.7 centimetre from the centre, यानी सेंटर से हमको 5.7 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे क्या करना है, एक पॉइंट पी लेना है। तो सपोज करो कि 5.7 आता है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है, मतलब ये जो डिस्टेंस है ना वो कितना है, 5.7 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर हमें लेना है बच्चों पॉइंट पी, ठीक। फिर क्या करना है, तो draw tangents to the circle from point P, यानी पॉइंट पी से हमको इस सर्कल पे टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं, ठीक है। तो हमारे टेंजेंट्स कैसे बनेंगे बच्चों, पहला तो एक ऐसे बनेगा, दूसरा ऐसे बनेगा, ठीक है। अब ये कैसे किया जाता है आप बहुत अच्छे से जानते हो, हमने प्रैक्टिस सेट 4.2 में इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व किए थे ना, तो जैसे हमने वहाँ पे किया था वैसे ही यहाँ पर भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं बच्चों इसका सॉल्यूशन, आप लोग मेरे साथ साथ करते जाइएगा। सबसे पहले तो आपको सर्कल बनाना है, तो एक काम करो, ये कंपास में देखो इसका रेडियस कितना दिया है, 3.5 सेंटीमीटर ना, तो इसमें 3.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लीजिएगा स्केल से मेजर करके। देखो ऐसे 3.5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, मेरे साथ साथ करो, आपकी प्रैक्टिस होगी, फिर एग्जाम में भूलोगे नहीं, ओके। नहीं तो बस देखते जाओगे तो कुछ नहीं होगा, खुद से भी कुछ करना चाहिए, तो करते कीजिए, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पे ले लिया आप लोगों ने। फिर क्या करना है, आपको एक सर्कल इस तरीके से बना देना है, ठीक है। चलिए मैं भी बना देती हूँ, आप भी बना लीजिए।
तो ये लीजिए मैंने ये सर्कल बना लिया, ठीक है। और जो इसका सेंटर है वो कितना है, मतलब वो क्या है, ओ, और जो इसका रेडियस है वो है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक। फिर हमें क्या करना है, तो एक पॉइंट पी लेना है जो यहाँ से कितने के डिस्टेंस पे होगा, 5.7 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे होगा। तो देखिए यहाँ से आप मेजर कीजिएगा 5.7 सेंटीमीटर जहाँ पे भी आए वहाँ पे आप लोग एक मार्क कर देना, ठीक है। चलिए 5.7 सेंटीमीटर लगभग लगभग इधर ही कहीं पे आएगा, ठीक है ना। और इस तरीके से इसको आप यहाँ से जॉइंट कर दो, ठीक है। ये है बच्चों आपका पॉइंट पी। अब आपको क्या करना है, तो यहाँ से आपको टेंजेंट्स बनाने हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, फिर से आपको ये कंपास की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो इसको आप करोगे क्या, तो ये वाला जो सेगमेंट है ओ पी, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमको खींचना पड़ेगा, है ना। तो इसके लिए क्या करेंगे, देखो यहाँ पे रखेंगे और मोर देन हाफ डिस्टेंस लेंगे, यानी आधे से ज़्यादा दूरी आपको लेनी है। आधे से ज़्यादा मतलब यहाँ तक लोगे ना तो चलेगा, ठीक है। चलो आधे से ज़्यादा इसमें दूरी ले लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पे रखिएगा, एक आर्क ऊपर लगाइएगा बच्चों, एक आर्क नीचे लगाइएगा, ठीक है, उतने ही डिस्टेंस का, इसको हिलाना डुलाना मत, बिल्कुल भी नहीं। फिर यहाँ पे रखिएगा एक आर्क ऊपर और एक आर्क क्या करना है बच्चों, आप लोगों को नीचे लगाना है, ठीक है। तो चलिए मैं लगा देती हूँ। एक आर्क मैंने यहाँ से मोर देन हाफ डिस्टेंस लूँगी और फिर इधर मैं लगाऊंगी, हाँ इधर कहीं पे आएगा, ठीक है। एक आर्क ऊपर, एक आर्क नीचे, फिर एक आर्क ऊपर, एक आर्क नीचे, है ना। यहाँ से रख करके इसको बनाया, यहाँ से रख करके इसको बनाया, ठीक है। अब क्या करना है पता है आप लोगों को, अब ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमें मिले हुए हैं ना, इन दोनों को हम इस तरीके से जॉइंट कर देंगे, ठीक है। यस, मेरे साथ साथ करते जाइए। ये लीजिए हमने इसको जॉइंट कर दिया, ठीक है बच्चों। तो ये क्या हो गया, perpendicular bisector of this segment, यानी ओपी का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, तो फिर से आपको ये कंपास लेना है। फिर क्या करोगे, ये वाला जो पॉइंट आपको मिला है ना बच्चों, इसे आप इसका पॉइंटर यहाँ पे रखिएगा, ठीक है, यहाँ पे रखिए। फिर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर करो, देखो ये वाले सेंटर तक का, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कर लिया। अब क्या करोगे, एक आर्क आप इसके ऊपर लगाओगे और सेम डिस्टेंस का इतना ही डिस्टेंस रखना है, एक आर्क आप इस साइड में लगाओगे, ठीक है। देखो आप चाहो तो पूरा यहाँ पे सर्कल भी बना सकते हो या फिर बस आर्क लगाया तो भी चलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बस आर्क लगा रही हूँ, एक इधर और एक इधर, ठीक है। अब क्या करना है बच्चों, तो देखिए अभी हम क्या करेंगे ना, इसको इसको इस तरीके से जॉइंट कर देंगे, देखो ऐसे, ठीक। तो ये हो गया मेरा टेंजेंट और इसको यहाँ से ज्वाइन कर देते हैं तो ये हमारा दूसरा वाला टेंजेंट हो जाएगा, ठीक है ना। ये हो जाएगा आपका पॉइंट ए और ये हो जाएगा बच्चों आपका पॉइंट बी, ठीक है। तो देख सकते हो बच्चों यहाँ पे जो आपका फिगर है वो कंप्लीट हो चुका है। ऐसे ही करना है, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 5.7 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे लिख दीजिए 5.7 सेंटीमीटर, ठीक है ना। यस, तो ऐसे ही करना है, आप लोग अपनी नोटबुक में अच्छे से कीजिएगा, ठीक, ऐसा ही फिगर आपको मिलेगा। चलो अभी अगला क्वेश्चन देखा जाए तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसमें हमें क्या करना है, तो यहाँ पर देखो क्या लिखा है कि ड्रॉ एनी सर्कल, मतलब, अ, कितने भी मेजरमेंट का अपना एक सर्कल बना लो कैसे भी, ठीक है। फिर इसके ऊपर हमको पॉइंट लेना है, take any point A on it, मतलब सर्कल के ऊपर। देखो समझाती हूँ आपको, आपको कोई भी एक सर्कल बना लेना है, अपने हिसाब से ले लीजिएगा। चलिए मैंने ये बना दिया, ठीक है। फिर इस सर्कल के ऊपर हमको एक पॉइंट लेना है ए, तो कहाँ पे लिया जाए, कहीं पे भी ले सकते हो, वो आपके ऊपर है। तो चलिए हम, अ, यहीं पे ले लेते हैं पॉइंट ए, ठीक है। फिर करना क्या है, तो construct tangent at A without using the centre, यानी जो हमारा पॉइंट ए है ना बच्चों, पॉइंट ए को हम इधर ले लेते हैं, ये बीच में लेने से अच्छा है ना, इधर ले लो, ठीक है। यहाँ से हमको टेंजेंट ड्रॉ करना है विदाउट यूजिंग द सेंटर, यानी ये जो सेंटर है ना इसका यूज हमको नहीं करना है। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस सेट 4.2 में किया था। कैसे, चलो आपको बताती हूँ। देखो यहाँ पे हम लिख देंगे solution. First of all circle बनाएंगे, तो ये लीजिए हमने ये सर्कल बना लिया, ठीक है। मेरा सर्कल बड़ा अजीबो गरीब बनता है, चलिए ठीक है। अब हमने क्या किया बच्चों, ये इसका सेंटर है, समझ लीजिए। हमने एक पॉइंट ए ले लिया। अब पॉइंट ए पे हमको क्या बनाना है, टेंजेंट बनाना है without using the centre. Centre का यूज हमको नहीं करना है। तो बताइए बच्चों क्या करेंगे, तो देखिए हम लोग एक काम करेंगे, ये इसका सेंटर है। हम लोग ना सबसे पहले एक कोड बनाएंगे, ठीक है। कोड कैसे बनेगा, तो देखो यहाँ से लेकर के ध्यान से समझिएगा, ऐसे करके हम लोग एक लाइन खींचेंगे, मतलब ये हमारा कोड हो जाएगा। यहाँ पर पॉइंट बी हम लोग ले लेंगे, ठीक है, ये हो गया पॉइंट बी। तो देखो बच्चों इस कोड ने क्या किया, ये जो सर्कल है इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। पहला तो आपका मेजर पार्ट है, दूसरा माइनर पार्ट है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, जो मेजर पार्ट रहेगा ना उसमें एक पॉइंट लेना है इस तरीके से। ये लीजिए मैंने पॉइंट सी ले लिया। फिर क्या करेंगे, तो इसको और इसको ज्वाइंट करेंगे ऐसे, यहाँ से लेकर के यहाँ तक एक लाइन खींचिएगा, फिर यहाँ से लेकर के, दिख रहा है ना आप लोगों को, यस, ऐसे करके लाइन खींचिएगा, ठीक है। इतना काम अगर आपने कर लिया तो आगे बढ़ा जाए। अब क्या करना है, तो देखो बच्चों कंपास ले लेना है आपको, फिर यहाँ पे रखिएगा, कहाँ पर, यहाँ पर। देखो ये जो एंगल है ना बच्चों, इतना ही एंगल हमको यहाँ पर भी बनाना है, ठीक है। अब ये एंगल कैसे बनेगा, देखो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इसको रखेंगे और अपने हिसाब से आप ले लो कितना भी डिस्टेंस, इस तरीके से एक आर्क लगाइएगा ऐसे, ठीक है। तो आपका आर्क कुछ ऐसे बनेगा। फिर इसको हिलाना नहीं है, जितना आर्क आपने इधर लिया था उतना ही आर्क आपको यहाँ पर भी लेकर के बनाना है ऐसे, ठीक है। यहाँ पे रखिएगा और इस तरीके से आर्क लगाइएगा तो हमारा आर्क कुछ ऐसा आएगा, ठीक है।
फिर आप इसको हिला डुला सकते हो। अब क्या करना है, तो ये जो दोनों डिस्टेंस है ना, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इसे आपको मेज़र करना है इस तरीके से। मेज़र कर लो कितना है ये, मेज़र कर लिया, <laughs> मेरा नहीं हो पा, देखो हुआ, हाँ ऐसे करके मेज़र कर लीजिए। फिर इसको हिलाइएगा नहीं। अब कहाँ पे रखना है, तो यहाँ पे रखना है, कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। और फिर ये जो आर्क है ना बच्चों, इसके ऊपर आप इस तरीके से आर्क लगाइएगा तो हमारा आर्क कुछ ऐसा बनेगा। ओके, यहाँ पे रख करके ऐसे आर्क लगाओगे तो ऐसे ही तो कटेगा ना। फिर क्या करना है, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, इसको ऐसे ज्वाइन कर दो, ये इंटरसेक्शन पॉइंट और ये वाले पॉइंट को, बस आपका जो टेंजेंट है वो बन करके तैयार हो चुका है। इतना ही काम करना था, देख लीजिए सिंपल था ना। देखिए बच्चों यहाँ पे ना इसकी नेमिंग भी आप लोग अच्छे से कर दीजिएगा। जैसे यहाँ पर एक पॉइंट ले लीजिए P, ठीक है, यहाँ पर Q ले लो, यहाँ पर X, यहाँ पर Y, इस तरीके से नेमिंग भी आपको कर देना चाहिए, ठीक है ना। तो देख लीजिए क्वेश्चन नंबर थ्री और ये टू कंप्लीट हुआ। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे आगे के क्वेश्चंस। फोर्थ क्वेश्चन देखिएगा बच्चों, इसमें क्या दिया है कि draw a circle of diameter 6.4 centimetre, यानी कि हमें यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसका डायमीटर कितना होगा, तो 6.4 सेंटीमीटर। जैसे कि ये मेरा सर्कल हो गया, इसका डायमीटर कितना होगा बच्चों, डायमीटर मतलब जो सेंटर से होकर के जाता हो, है ना, तो ये कितना है 6.4 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर देखो आगे क्या दिया है कि take a point R at a distance equal to its diameter from the centre, यानी कि हमें क्या करना है ना, हमें एक पॉइंट लेना है लेकिन वो कितने मीटर के डिस्टेंस पे होना चाहिए, तो वो 6.4 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर होना चाहिए फ्रॉम द सेंटर, ठीक है। ये बात कहाँ पे लिखी गई है, तो यहाँ पे लिखी गई है। देखो क्या लिखा है कि take a point R at a distance equal to its diameter, मतलब हमें वो डिस्टेंस पे लेना है जो इक्वल हो डायमीटर के। तो डायमीटर कितना है बच्चों, 6.4, तो यहाँ से लेकर के, अ, जो भी हम पॉइंट लेने वाले हैं आर, ठीक है, तो इसका डिस्टेंस कितना होना चाहिए, तो ये होना चाहिए 6.4 सेंटीमीटर, समझे कि नहीं। और उसके बाद draw tangents from point R, यानी कि ये जो पॉइंट आर है यहाँ से हमको टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं। तो हमारे टेंजेंट्स कैसे बनेंगे, तो पहला तो ऐसे होगा और दूसरा ऐसे होगा, ठीक है ना। तो क्या करना होगा बच्चों, सबसे पहले तो हमको ये सर्कल बनाना रहेगा। तो चलिए बनाते हैं, यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन, ठीक है। अभी देखो हम सर्कल कैसे बनाएंगे, तो इसका जो डायमीटर है ना बच्चों वो कितना है 6.4 सेंटीमीटर। तो फिर रेडियस कितना हो जाएगा, हम जानते हैं कि जो रेडियस है वो क्या होता है बच्चों, डायमीटर का आधा होता है। तो अगर डायमीटर इतना है तो रेडियस कितना होगा, तो इसको 2 से डिवाइड कर दो, टू थ्री ज़ा सिक्स और टू टू ज़ा फोर, सही है ना। कितना आ जाएगा बच्चों 3.2, यानी रेडियस हमको क्या मिला 3.2 सेंटीमीटर। यहाँ पे देखो मैं लिखती हूँ यहाँ पे डायमीटर कितना दिया है? तो 6.4 सेंटीमीटर, ठीक है। सो देयरफॉर रेडियस क्या हो जाएगा? डी अपॉन टू, यानी कि 6.4 अपॉन टू। अब इसको डिवाइड कर दो तो टू थ्री ज़ा सिक्स और टू टू ज़ा फोर, यानी कि 3.2 सेंटीमीटर क्या मिला बच्चों हमको? रेडियस मिला, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे तो इतना मतलब इतना डिस्टेंस ले लेंगे इसमें 3.2 सेंटीमीटर और फिर एक सर्कल हम लोग ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो स्केल की मदद से ले लो, स्केल की मदद से 3.2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लीजिएगा और यहाँ पे रख करके आप लोग एक सर्कल बना लीजिए, ठीक है। ये देखिए मैं बना रही हूँ, आप भी बना लीजिएगा, ठीक, बना लिया। ये इसका सेंटर हो गया, ठीक है। और हम जानते हैं कि जो डायमीटर है, रुको मैं थोड़ा अच्छे से लाइन खींचती हूँ ऐसे, ये जो इसका डायमीटर है उसका लेंथ कितना है बच्चों? तो इसका लेंथ है 6.4 सेंटीमीटर, पूरा यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है? 6.4 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, इसका सेंटर दिया है क्या, सेंटर का नाम नहीं दिया है तो आप अपने मन से पी ले लीजिए, ठीक है। फिर हमें ना एक पॉइंट आर लेना है जो कितने मीटर के डिस्टेंस पे होना चाहिए, तो 6.4 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर होना चाहिए फ्रॉम द सेंटर. तो देखो बच्चों, सेंटर से आपको 6.4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है, तो ऐसे आप स्केल रखिएगा और यहाँ से आप मेजर कीजिएगा, 6.4 जहाँ पर भी आएगा वहाँ पे पॉइंट लगा देना और फिर इसको इस तरीके से जॉइंट कर देना, ठीक है। समझ पाए कि नहीं क्या किया हमने, यहाँ से लेकर के यहाँ तक 6.4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लिया और हमने ये लाइन खींच दी, ये हो जाएगा हमारा पॉइंट आर, ठीक है। फिर क्या करना है, तो हमें टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो इसकी हेल्प लेनी पड़ेगी, है ना। हम क्या करेंगे बच्चों, ये जो हमारा सेगमेंट है, सेगमेंट पी आर, ठीक है, ध्यान से सुनो मैं क्या बोल रही हूँ। सेगमेंट पी आर का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हमको खींचना होगा। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे खींचा जाता है, हमें कंपास लेना है, यहाँ पे मोर देन हाफ डिस्टेंस लेना है, यानी कि आधे से ज़्यादा इसके अंदर दूरी लेनी है। फिर यहाँ पे रख करके एक आर्क ऊपर लगाएंगे, एक आर्क नीचे लगाएंगे, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे रखेंगे, एक आर्क ऊपर लगाएंगे और एक आर्क बच्चों नीचे लगाएंगे, ठीक है। तो चलिए लगा लीजिए, मैं भी इधर करती हूँ। ये रहा पहला आर्क, ये रहा दूसरा, ठीक है। फिर इधर से किया तो ये इधर इधर, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे बच्चों, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमें मिले हैं ना, इन्हें हम लोग ज्वाइन कर देंगे इस तरीके से, ठीक है। यस, इस प्रकार से आप लोग ज्वाइंट कर दीजिएगा। ये क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा perpendicular bisector of this segment, ठीक है। मुझे लगता है इसको थोड़ा और ना एक्सटेंड करना चाहिए, आप लोग मत कीजिएगा, मैं थोड़ा एक्सटेंड कर रही हूँ क्योंकि आप जानते हो कि ये प्रॉपरली मेज़र नहीं किया हुआ है, है ना। यस, अब उसके बाद यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। अभी हम क्या करेंगे बच्चों, तो फिर से हमें ये कंपास लेना पड़ेगा और फिर ये जो आपका पॉइंटर है उसे कहाँ पे रखोगे, यहाँ पे रखिएगा। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेज़र करिए, यानी सेंटर तक का यहाँ पे रखो और यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर करना, कहाँ तक का, तो यहाँ तक का, ठीक है। फिर एक आर्क आप ऊपर लगाइएगा, मतलब ये सर्कल के ऊपर, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक मेजर कर लो, एक आर्क इधर लगा दो और फिर यहीं पे रखे रहना, एक आर्क इधर नीचे लगा देना, ठीक है। तो हमारा आर्क कैसा आएगा, एक तो इधर आएगा, दूसरा इधर आएगा। फिर क्या करना है, अब इसको इस तरीके से ज्वाइन कर दीजिए। ये हो गया आपका पहला टेंजेंट, इसको थोड़ा और बढ़ा सकते हो पर ठीक है, चलो कोई बात नहीं। फिर इसको आप ऐसे ज्वाइन कर दो, है ना। ये हमारा हो गया बच्चों दूसरा टेंजेंट, ठीक है। यहाँ पे लिख दो एक्स और यहाँ पे लिख दो वाई, बस आपका काम खत्म, ठीक है। कुछ लिखना बाकी है? यस, एक चीज़ लिखना बाकी है, वो क्या, देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, तो ये है 6.4 सेंटीमीटर, ठीक है। तो ये भी हमने लिख दिया। चलो ये सी एम है, समझ जाइएगा। चलो अभी आ, हम लोग फिफ्थ question देखते हैं, ठीक है। तो इसमें हमें क्या करना है, तो यहाँ पे देखो क्या दिया है कि draw a circle with centre P, यानी कि हमें यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसका सेंटर क्या रहेगा बच्चों, पी रहेगा, ठीक है। फिर draw an arc A B of hundred degree measure, यानी कि हमें ना एक आर्क ड्रॉ करना है जिसका मेजरमेंट कितना होगा बच्चों, तो 100 डिग्री का होगा। फिर draw tangents to the circle at point A and B, यानी ए और बी से हमको टेंजेंट्स बनाने हैं। तो अभी आपको कुछ भी समझ में नहीं आया रहेगा, चलो आपको रफ फिगर के माध्यम से समझाती हूँ। देखिए यहाँ पे हमारा रफ फिगर बन रहा है। पहले तो हमें क्या करना है, एक सर्कल बना देना है, ठीक है। ये लीजिए हमने सर्कल बना दिया और यहाँ पे इसका जो सेंटर है वो हो जाएगा पी, ठीक है। फिर हमें क्या करना है ना, जो आर्क ए बी है ना बच्चों, उसका जो मेजरमेंट है ना वो कितना होना चाहिए, तो 100 डिग्री होना चाहिए। जैसे सपोज करो कि यहाँ से यहाँ तक, मतलब यहाँ पे ए है और यहाँ पे क्या है बच्चों, बी है, ठीक है। तो ये वाला जो आर्क आपको दिखाई दे रहा है ना, इसका मेजरमेंट कितना होना चाहिए, 100 डिग्री का होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से हमको ये आर्क बनाना है और फिर उसके बाद ये पॉइंट ए और बी से हमको टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं, ठीक है। तो कैसे करेंगे, देखो आपको बताती हूँ। यहाँ पे हम लिखते हैं सॉल्यूशन। पहले आप मेरी बातों को सुन लो। देखो बच्चों, ये जो आर्क है ना, ये हमें 100 डिग्री कैसे मिलेगा, ऐसे डायरेक्टली हम लोग कैसे 100 डिग्री का आर्क बनाए, कुछ समझ नहीं आ रहा ना। तो सुनो, हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, आप लोगों ने ये प्रॉपर्टी तो पढ़ी हुई है, जैसे कि ये मेरा सर्कल है और ये वाला जो एंगल है इसे मैं क्या बोलूँगी बच्चों, सेंट्रल एंगल बोलूँगी, ठीक है। तो अगर इसका मेजरमेंट है 70 डिग्री, तो इसका ये जो करस्पॉन्डिंग माइनर आर्क होगा बच्चों, ये भी कितने डिग्री का होगा, 70 डिग्री का ही होगा, है ना। तो अगर मुझे ये आर्क को 100 डिग्री लाना है तो क्या करना होगा, यहाँ पर जो मेरा एंगल है ना बच्चों, यानी कि जो सेंट्रल एंगल है ना, वो मुझे 100 डिग्री का बनाना पड़ेगा। अगर मैंने यहाँ पे सेंट्रल एंगल 100 डिग्री का ला दिया तो फिर इसके जो करस्पॉन्डिंग में माइनर आर्क रहेगा वो भी कितना हो जाएगा, 100 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। मतलब यहाँ पर हमको 100 डिग्री का एंगल बनाना है, ये बात ध्यान में रखना। तो चलो देखते हैं, सबसे पहले एक सर्कल बनाएंगे।
चलिए बना लेते हैं। ठीक, इसका जो सेंटर है वो हो जाएगा पी, सही है ना। अब आपको क्या करना है बच्चों, तो अब आपको इस तरीके से रेडियस बना देना है एक तो, ठीक है ना। यहाँ पे ले लीजिएगा पॉइंट ए। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर हंड्रेड डिग्री का एंगल बनाएँगे, तो इसके लिए आपको लेना पड़ेगा प्रोटेक्टर, ठीक है। और यहाँ पे मेजर करो और हंड्रेड डिग्री का एंगल बना दो। कैसे रखोगे इसको, ऐसे प्लेस करने तो आता है ना आप लोगों को, यस। अब यहाँ पे काउंट करके हंड्रेड डिग्री जहाँ पे भी आता है बना दो, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर अस्सी नब्बे, और ये रहा सौ, ठीक है। यहाँ पे आ जाएगा हंड्रेड डिग्री और फिर यहाँ से इसको ज्वाइंट कर दो, ठीक है। ये जो आपको मिला ना बच्चों, ये हो जाएगा आपका पॉइंट बी, ठीक है। और यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल बन रहा है, हंड्रेड डिग्री का एंगल बन रहा है। तो अगर ये सेंट्रल एंगल है हंड्रेड डिग्री का, तो फिर इसके करस्पॉन्डिंग में जो माइनर आर्क रहेगा बच्चों, इसका भी मेजरमेंट कितना हो जाएगा, हंड्रेड डिग्री का ही हो जाएगा, ठीक है। समझे कि नहीं। तो यहाँ पे हम लोग एक बात लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम लिखेंगे कि एंगल ए पी बी, देखो ए पी बी ये इक्वल हो जाएगा किसके, तो मेजर आर्क ए बी के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। मतलब दोनों भी हो जाएँगे हंड्रेड डिग्री के। अब उसके बाद हमें करना क्या है, तो पॉइंट ए और बी से हमको टेंजेंट्स बनाने हैं ना, तो वो तो हम बना सकते हैं। कैसे, अरे ये तो बहुत ही सिंपल है। देखो क्या करेंगे बच्चों, इसको एक्सटेंड कर देंगे, देखो ऐसे। फिर अभी आपको ये कंपास लेना है और क्या करोगे, देखो ऐसे इसे आप यहाँ पे रखिएगा, ठीक है। एक आर्क आप इधर लगाइएगा, फिर सेम डिस्टेंस का उतना ही डिस्टेंस लिए रहिएगा, इसको चेंज मत करना। फिर एक आर्क इधर लगाना, ठीक है। तो आपका आर्क कुछ ऐसे आएगा, एक तो इधर आ जाएगा, दूसरा इधर आ जाएगा। फिर क्या करना है, इसको आप बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अब उसके बाद इसे आप इधर रखिएगा, एक आर्क ऊपर लगाइएगा, फिर एक आर्क नीचे लगाइएगा, ठीक है। अब इधर रखना, एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, है ना। पहले हम लोग कैसे किया करते थे वैसे ही करना है, एक आर्क ऊपर एक आर्क नीचे, एक ऊपर एक नीचे, इस प्रकार से लगा दीजिए। फिर उसके बाद ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिले हुए हैं ना बच्चों, इनको आप ज्वाइन कर दीजिएगा, ठीक है। तो मेरा टेंजेंट देखो यहाँ पे अच्छे से नहीं आ रहा है, तो थोड़ा और मैं पास में ले लेती हूँ, लेकिन आपकी नोटबुक में अच्छे से होगा क्योंकि आपने उधर प्रॉपरली सब कुछ मेजर करके करते हो ना, इसके लिए, ठीक है। एक आर्क इधर, एक इधर, फिर एक इधर और एक इधर, ठीक है। अब इसको और इसको आप ज्वाइन कर दीजिए, यहाँ से यहाँ पर, इधर और ये इधर। अब इन दोनों को ज्वाइन कर देते हैं।
ठीक है, इसको दे देते हैं नाम एल, मतलब ये वाला जो टेंजेंट है ये क्या है, एल है। अब हमें क्या करना है बच्चों, पॉइंट बी से भी टेंजेंट बनाना है, तो इसको एक्सटेंड कर दीजिएगा, ठीक है ना। फिर उसके बाद क्या करेंगे, तो कंपास ले लीजिए और इसमें यहाँ पे रखिए, एक आर का ये साइड लगाइएगा यहाँ पे रख करके, फिर उतने ही डिस्टेंस का एक आर की ये साइड लगाइएगा। फिर इसको आप बड़ा या छोटा कर सकते हैं। अब यहाँ पे रख करके एक आर्क ऊपर लगाना ऐसे, मतलब ऐसे, फिर एक आर्क आप नीचे लगाना, ठीक है। फिर यहाँ पे रख करके एक आर्क इधर लगाना और एक नीचे लगाना, ओके। तो मेरा आर्क कैसा आएगा आपको बता देती हूँ। देखो आर्क ना कुछ ऐसे आएगा, यहाँ पर एक तो आ जाएगा और दूसरा यहाँ पर ऐसे ही आएगा, ठीक है। अब ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमें मिले हैं ना बच्चों, हम इन दोनों को ज्वाइंट कर देंगे इस प्रकार से, यस। तो ये हमें क्या मिला, क्या मिला हमको, तो ये हमें मिला टेंजेंट, ठीक है। इसका नाम दे देते हैं पॉइंट एम, पॉइंट एम नहीं, और टेंजेंट एम, ठीक है। तो इस तरीके से आपका फिगर बनेगा। ये तो रफ था, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो क्वेश्चन नंबर फाइव भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ। अब इसके आगे हैं तीन और क्वेश्चंस, उनको भी हम लोग सॉल्व करेंगे। पहले आप इनको अच्छे से देख लीजिए। अभी हम देखेंगे बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो देखिएगा इसमें क्या दिया है कि draw a circle of radius 3.4 centimetre and centre E, यानी कि हमें ना एक सर्कल ड्रॉ करना है जिसका सेंटर क्या होगा, ई होगा, और जो इसका रेडियस है ना वो कितना होगा, 3.4 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर आगे क्या है कि take a point F on the circle, यानी सर्कल के ऊपर हमको एक पॉइंट लेना है, पॉइंट एफ, ठीक है। तो वो जो आपका पॉइंट है ना बच्चों, वो आप कहीं पे भी ले सकते हो। तो हम एक काम करते हैं, यहीं पर ले लेते हैं, ठीक है। फिर क्या करना है आगे देखो, take another point A such that E से एफ, एफ से ए, यानी कि हमें ना एक और पॉइंट लेना है बच्चों, कौन सा पॉइंट, ए, ठीक है। और ये जो ए पॉइंट है ना वो हमें ऐसे लेना है कि ये तीनों पॉइंट्स क्या हो, कोलिनियर, यानी कि ई से एफ हो और एफ से क्या हो बच्चों, ए। तो ए पॉइंट कहाँ पे आएगा, यहाँ पर कहीं पे आ जाएगा, ठीक है ना। और देखो यहाँ पे देखो एफ ए का डिस्टेंस कितना दिया है, 4.1 सेंटीमीटर, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना होना चाहिए बच्चों, तो ये होना चाहिए 4.1 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर उसके बाद हमको टेंजेंट्स बनाने हैं इस पॉइंट ए से, यानी हमारा पहला वाला टेंजेंट तो कुछ यूं होगा और दूसरा ऐसा होगा, ठीक है। तो ये तो आपका रफ फिगर था। अब चलिए हम लोग पेयर करते हैं, मेरे साथ साथ आप लोग करते जाइएगा, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। चलो देखते हैं। पहले तो आपको क्या करना है बच्चों, कंपास में 3.4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लीजिए और एक सर्कल बनाइए। चलिए कंपास में 3.4 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लीजिएगा और आप लोग एक सर्कल इस तरीके से बना लीजिए। चलिए बनाइए।
तो ये देखिए हमने ये सर्कल बना लिया जिसका सेंटर है बच्चों ई, ठीक है, सही है ना, बीच में आ रहा है कि नहीं, ठीक है चलो। और इसका रेडियस जो है ना वो कितना है, मेरा सर्कल कुछ ठीक नहीं लग रहा ना, अच्छे से बनाओ क्या, रुको एक बार फिर से ट्राई करती हूँ, शायद से अच्छा बन जाए। ये देखिए बच्चों यहाँ पे ये सर्कल मैंने बना लिया है जिसका सेंटर है ई और ये हो जाएगा इसका रेडियस, देखो यहाँ से लेकर के यहाँ तक, जिसका डिस्टेंस होगा 3.4 सेंटीमीटर। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ 3.4 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर हमें एक पॉइंट एफ लेना है, तो यहाँ पर मैंने पॉइंट एफ ले लिया, ठीक है। और हमें पॉइंट ए लेना है और एफ से लेकर के ए तक का डिस्टेंस कितना होना चाहिए, 4.1 सेंटीमीटर। तो आपको क्या करना है बच्चों, स्केल लेना है और यहाँ से आप लोग मेज़र कीजिएगा, यहाँ से 4.1 सेंटीमीटर, ठीक है। 4.1 जहाँ पे भी आएगा वहाँ पे इस प्रकार से टिक करना और फिर इस तरीके से आप लोग एक लाइन खींच दीजिएगा, ठीक है। ये हो जाएगा आपका पॉइंट ए, सही है ना। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है बच्चों, यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है 4.1 सेंटीमीटर, ठीक है। इतनी बातें आपको समझ में आई। अब हमें क्या करना है, तो ये जो पॉइंट ए है ना, यहाँ से हमको टेंजेंट ड्रॉ करना है। तो टेंजेंट के लिए हमें क्या करना होता है, तो ये कंपास की ज़रूरत पड़ती है, है ना। क्या करेंगे, ये जो आपका सेगमेंट है ना, सेगमेंट ई ए, इसका परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हम लोग खींचेंगे। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे बनाया जाता है, आपको कंपास ले लेना है, इसमें मोर देन हाफ डिस्टेंस लीजिएगा, यानी आधे से ज़्यादा दूरी लेनी है ये लाइन की। फिर एक आर्क आपको ऊपर लगाना होता है, एक आर्क नीचे, ठीक है। फिर यहाँ पे रख करके एक आर्क ऊपर लगाइए, एक आर्क नीचे लगाइए, ठीक है। चलिए लगा लीजिए। तो हमारा आर्क कुछ ऐसे आएगा, समझे। फिर उसके बाद ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट्स हमें मिले हैं ना बच्चों, इन्हें हम लोग ज्वाइंट कर देंगे इस तरीके से। यस, ये लीजिए हमने ज्वाइंट कर दिया, ठीक है ना। और यहाँ पे आप लोग, और यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बनेगा, हम जानते ही हैं, ठीक है। इस पॉइंट को कुछ नाम दे दो, क्या दिया जाए, चलो एक्स ले लेते हैं। तो इस पॉइंट का नाम हो गया बच्चों एक्स, ठीक है। अब हमें क्या करना चाहिए, तो देखिए अभी हम लोग ये कंपास ले लेंगे और फिर देखो ऐसे यहाँ पे इसका पॉइंटर रखना, कहाँ पर, यहाँ पर, ये पॉइंट एक्स पर, और फिर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर कीजिएगा, कहाँ से कहाँ तक का, ये सेंटर तक का, ये जो सेंटर है ना यहाँ तक का, ठीक है। ऐसे करके इसमें मेजर कर लो। फिर क्या करोगे, यहाँ से यहाँ तक मेजर कर लो, फिर इतने मेजर का यहाँ पे एक आर्क लगाना और एक आर्क इधर लगाना, मतलब सर्कल के ऊपर आपको आर्क लगाने हैं, ठीक है। तो जब आप लगाएंगे ना बच्चों, एक तो इधर आपको मिलेगा, दूसरा इधर मिलेगा। फिर क्या करना है, अब ज़्यादा कुछ नहीं करना, इन दोनों को इस तरीके से ज्वाइन कर दीजिए, बस ऐसे ज्वाइन कर दो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, ठीक है ना, और फिर यहाँ से लेकर के यहाँ तक, समझे। यस, यहाँ पे लिख दीजिएगा पी और ये हो गया क्यू, ठीक है। तो देख लीजिए बच्चों, आपका जो फिगर है वो बन करके तैयार हो चुका है। ऐसे ही आपको करना है। ओके, question number six यहाँ पर कंप्लीट हुआ। सेवेंथ क्वेश्चन देखिएगा बच्चों, इसमें क्या दिया गया है कि triangle A B C is similar to triangle L B N. In triangle A B C, A B कितना है 5.1 सेंटीमीटर, एंगल बी है आपका 40 डिग्री और बी सी कितना है 4.8 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर यहाँ पे रेशियो दिया गया है, देखो A C upon L N which is equal to four upon seven, ठीक है। तो फिर हमें क्या करना है बच्चों, हमें यहाँ पे कंस्ट्रक्ट करना है triangle A B C and triangle L B N. तो इस टाइप का क्वेश्चन हमने कौन से प्रैक्टिस सेट में सॉल्व किया था, थोड़ा याद कीजिए। तो हमने इसको सॉल्व किया था बच्चों 4.1 में। वहाँ पे हमने देखा था ना, जब भी सिमिलर ट्रायंगल्स होते थे तो उनको कैसे बनाया जाता है। मैंने आपको क्या बताया था बच्चों, सबसे पहले तो इसमें चेक करने का कि कोई कॉमन वर्टेक्स है क्या। तो देखो इन दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन वर्टेक्स है कि नहीं है। तो देखो बच्चों, बी जो है वो इसमें भी है, इसमें भी है, यानी हमारा ट्रायंगल कैसा बनेगा, तो ऐसा बनेगा। देखो थोड़ा छोटा बना रही हूँ पर ठीक है, चलो ऐसे करके बनेगा, है ना, जिसमें जो कॉमन पॉइंट रहता है वो यहाँ पे आता है, ठीक है। और देखो दोनों ट्रायंगल्स में से बड़ा ट्रायंगल कौन सा होगा, तो हमें वो कैसे पता चलेगा, ये रेशियो की मदद से पता चलेगा, है ना। देखो दोनों में से बड़ा कौन है बच्चों, सेवन है ना। तो सेवन किसके सामने है, एल एन के, यानी कि एल एन जिस ट्रायंगल में आएगा वही ट्रायंगल बड़ा होगा। तो एल एन कहाँ पे आ रहा है बच्चों, देखो ये वाले में है ना। तो कैसे लिखोगे, यहाँ पे लिख दीजिएगा एल, यहाँ पे लिख दीजिएगा एन, और इसको कैसे हम लोग पढ़ेंगे, एल बी एन, ठीक है। तो ये आपका बड़ा वाला ट्रायंगल हो गया, और छोटे वाले ट्रायंगल का नाम कैसे लिखोगे, तो ये भी सिंपल है। देखो हमने एल एन इधर लिखा ना, तो अभी हम यहाँ पे क्या लिखेंगे बच्चों, ए सी, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया ए और ये हो गया सी, ठीक है। हमारा ट्रायंगल हो गया छोटा वाला, देखो ए बी सी, और ये बड़ा वाला क्या हो गया, एल बी एन, समझे कि नहीं। और फिर यहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन दी गई है उसे लिखिए। ए बी कितना है बच्चों, 5.1 सेंटीमीटर, यानी यहाँ से लेकर के यहाँ तक है 5.1 सेंटीमीटर। एंगल बी जो है ये है आपका 40 डिग्री का। फिर बी सी कितना है, 4.8 सेंटीमीटर, बी सी मतलब ये, ठीक है। तो हमें ट्रायंगल का कंस्ट्रक्शन करना है, तो कैसे करेंगे चलिए आप लोगों को बताती हूँ। ले लीजिए अपने हाथ में स्केल वगैरह सब ले लीजिए। सबसे पहले क्या बनाया जाता है बच्चों, बेस बनाएंगे हम लोग, है ना। तो यहाँ पर देखो बी सी कितना है, 4.8 सेंटीमीटर। तो हम लोग ना देखो क्या करने वाले हैं, 4.8 सेंटीमीटर का यहाँ पर एक सेगमेंट बनाएंगे। तो सपोज करो कि यहाँ पे पॉइंट बी है और सी कहाँ पे आएगा, 4.8 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे। तो आप लोग मेज़र कर लीजिएगा, 4.8 सेंटीमीटर यहाँ पे आता रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसको मिलाइएगा और फिर आप इसको एक्सटेंड कर दीजिएगा। एक्सटेंड क्यों करना है, क्योंकि ये जो पॉइंट एन है वो भी तो इसी पर आएगा, इसीलिए आप इसको पहले से ही एक्सटेंड करके रखो, यानी थोड़ा सा इसको ज़्यादा करके रखो, ठीक है।
यस, कर दिया हमने। देखो यहाँ पे आएगा बच्चों सी और यहाँ पे आ जाएगा बी। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, तो 4.8 सेंटीमीटर, समझे कि नहीं। फिर उसके बाद हमें क्या करना है, तो ये वाला जो एंगल है ये कितने डिग्री का है, 40 डिग्री का है ना। तो अब आपको ले लेना है बच्चों आपका कंपास और इसमें 40 डिग्री एंगल मेजर कीजिएगा। तो देखिए 40 डिग्री हम लोग कैसे मेजर करेंगे, यहाँ पे इसको रखेंगे, ठीक है, और 40 डिग्री कहाँ पर आएगा, तो देखो यहाँ पे आ रहा है, ओके। और फिर इसको इस तरीके से हम लोग ज्वाइंट कर देंगे। देखो इसको एक्सटेंड कर दीजिएगा, ठीक है, थोड़ा ये एंगल बना 40 डिग्री का, ओके। अब देखो बी से लेकर के ए तक का डिस्टेंस कितना है बच्चों, 5.1 सेंटीमीटर। तो अब आपको ये कंपास ले लेना है और इसमें डिस्टेंस ले लीजिएगा 5.1 सेंटीमीटर का, स्केल की मदद से 5.1 सेंटीमीटर इधर मेजर कर लो और फिर आपको यहाँ पे रखना है इस पॉइंट पे और इधर आर्क लगा देना है, जहाँ पे भी आएगा 5.1 सेंटीमीटर जहाँ पर भी आएगा वहाँ पे ना आप लोग एक आर्क लगा दीजिएगा, ठीक है। अगर ये 4.8 है तो थोड़ा और आगे 5, 5.1 लगभग लगभग यहाँ पर कहीं पर आएगा, ठीक है। तो आपका आर्क ना बच्चों कुछ इस तरीके से लगेगा, ठीक है। लगाया सभी ने, चलो अच्छी बात है। अभी हम क्या करेंगे ना, सुनो ध्यान से, ये जो आर्क हमने लगाया है ना इतना ही आएगा ना, मेरा थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो सकता है, चलो ठीक है। अब मैं इसको ना इस तरीके से बच्चों ज्वाइंट कर दूंगी, ठीक। तो ये मुझे कौन सा पॉइंट मिला, पॉइंट ए। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 5.1 सेंटीमीटर, ठीक है। चलो इतना काम तो हमने कर दिया है ना, छोटा वाला ट्रायंगल तो बन चुका है। अब बारी है ये बड़े वाले ट्रायंगल की, यानी हमें पॉइंट एल चाहिए और एन चाहिए। तो ये कैसे मिलेगा बच्चों, क्या करना होगा, तो देखो हमें ना यहाँ से एक एक्यूट एंगल बनाना पड़ेगा, याद है ना आप लोगों को, भूले तो नहीं हो, ऐसे ही तो हम किया करते थे। यहाँ से हम लोग एक एक्यूट एंगल बनाएंगे यानी 90 डिग्री से कम। तो ऐसे स्केल रखिए और एक लाइन आप ऐसे करके खींच दीजिए, ठीक है। फिर क्या करना है, तो रेशियो देखो इन दोनों में से बड़ा कौन सा है बच्चों, सेवन है ना, सेवन बड़ा है ना। तो हम क्या करेंगे, ये जो लाइन है ना इसको सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, किसकी मदद से, तो इसकी मदद से, ठीक है। अपने मन से कोई भी छोटा सा डिस्टेंस ले लो, मतलब इसको फिक्स कर लो एक जगह पे ऐसे, और फिर यहाँ रखो, एक आर्क इधर लगा दो, ठीक है। फिर दूसरी बार में यहाँ पे रखना, आर्क इधर लगा देना, फिर यहाँ पे रखो, अरे एक मिनट, यहाँ पे आर्क लगा दो, ठीक। ऐसे करके करते जाइए, यहाँ पे रखिए, फिर एक आर्क लगा दीजिए, ठीक है, ऐसे करके करते जाइए। कहाँ तक करना है बताती हूँ। सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है ना, तो ये सेवन हुए कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः, एक और करना है, यस ये हो गया, सात हुए ना, एक दो तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है बच्चों, सात हो गए। अब उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसकी नेमिंग कर देते हैं। तो ये बी है ना, यहाँ पे लिखते हैं B one B two B three, ये हो जाएगा बी फोर, ये हो जाएगा बी फाइव, फिर ये बी सिक्स होगा और ये होगा बच्चों बी सेवन, ठीक है। अभी देखो बच्चों, ये जो हमारा पॉइंट सी है ना, इसको हम लोग किससे ज्वाइन करें, इससे करें, इससे करें या फिर किससे करें, तो ये आपको कैसे पता चलेगा, यहाँ से पता चलेगा। ये देखो बच्चों, ए सी के सामने क्या है, फोर है ना, तो बी फोर कहाँ पर है, ये देखो यहाँ पर है। तो हम लोग क्या करेंगे, सी और ये बी फोर को एक साथ ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। रुको आपको बताती हूँ, सी को थोड़ा इधर मैं किनारे लिख देती हूँ, ये सी हो गया। किसको किसको ज्वाइन करना है, बी फोर को, ठीक है, बी फोर और सी को ऐसे करके ज्वाइन कर दो, ठीक है, कर दिया, यस। अब उसके बाद हमें क्या करना है, तो देखो बच्चों एल एन के सामने क्या था, सेवन ना, तो अभी इस पॉइंट से हमको इसके पैरेलल एक लाइन खींचनी है, ठीक है, किसके पैरेलल, तो इसके पैरेलल, ठीक है। हमारे लिए क्या इंपॉर्टेंट है, एक तो ये, दूसरा ये, ठीक है। कैसे पता चला, यहाँ पे चार था, यहाँ पे सात था, तो बी फोर और बी सेवन, ठीक है। तो अभी पैरेलल लाइन हम लोग कैसे खींचेंगे बच्चों, मैंने आपको सिखाया था ना, आपको क्या करना है, ये कंपास ले लेना है और फिर क्या करोगे, तो सुनो ध्यान से, अपने मन से थोड़ा इसको इतना कर लेना और फिर इधर रखना और इस तरीके से आप आर्क बना दीजिएगा, ठीक है। ये लीजिए, हमने ये आर्क बना दिया, ओके। फिर यहाँ पे रखिएगा और इस प्रकार से आप लोग आर्क बना लीजिएगा, तो हमारा आर्क कुछ यूँ बनेगा, ठीक है। फिर क्या करना है, इसको अभी आप छोटा बड़ा कर सकते हो। अब ना यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर कीजिएगा कि कितना है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ऐसे करके डिस्टेंस मेजर कर लो, किया, चलो अच्छी बात है। फिर क्या करोगे, इसको यहाँ पे रखोगे ये आर्क के ऊपर और इस तरीके से आर्क लगा दोगे यहाँ पर, ठीक है। चलिए ये देखिए मैंने ये आर्क लगा दिया। अब क्या करना है, तो अब ना यहाँ से एक लाइन खींचिएगा इस तरीके से, ठीक है, यहाँ तक। तो ये जो लाइन मैंने खींची ना बच्चों, ये क्या है, ये पैरेलल है किसके, ये वाली लाइन के। तो यहाँ पर हमको कौन सा पॉइंट मिलेगा, पॉइंट एन मिल गया, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए, एल चाहिए। तो एल कैसे मिलेगा बच्चों, वही हमको सेम प्रोसेस करना पड़ेगा जो हमने इधर किया ना वही। मतलब अभी हमें क्या करना है, ये वाली जो लाइन है ना बच्चों, इसके पैरेलल एक लाइन खींचना है यहाँ से। तो सुनो, फिर से आप कंपास ले लो और क्या करोगे, सुनो, यहाँ पे एक आर्क लगाना, इधर रखना और एक आर्क ऐसे करके लगा दीजिए, तो हमारा आर्क कुछ यूँ आएगा, ठीक है। फिर इसको हिलाना डुलाना मत, हाँ, यहाँ पे रखो और एक आर्क इस प्रकार से लगा दो, ठीक है। तो हमारा आर्क कुछ ऐसा आएगा। फिर क्या करना है, थोड़ा इसको और एक्सटेंड कर देते हैं, ठीक है। फिर ना आपको यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेजर करना है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का कितना डिस्टेंस है वो आप मेजर कर लीजिए। फिर यहाँ पे रखिएगा और इसको इस तरीके से यहाँ पे आर्क लगा दो, ठीक है। तो हमारा आर्क कुछ ऐसा आएगा। फिर अब इसको यहाँ से ज्वाइन कर दो, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपको पॉइंट मिला ना बच्चों, ये आपका क्या हो गया, पॉइंट एल। थोड़ा इसको बढ़ा देते हैं, यस। तो आप लोग देख सकते हो आपके जो ट्रायंगल्स हैं बच्चों वो बन चुके हैं, ठीक है। दो ट्रायंगल्स हैं, पहला ये, दूसरा ये, और ये दोनों क्या है, एक दूसरे के सिमिलर है। देखो मैं यहाँ पे लिख करके बता देती हूँ, यहाँ पे हम लिख देते हैं कि here triangle A B C is similar to triangle L B N. देखो एल बी एन, समझे क्या नहीं, समझ गए ना, यस। अब उसके बाद बच्चों चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन इसी के जैसा है, सेम टू सेम, जैसे इसको किया ना वैसे ही इसे भी सॉल्व करना है। तो चलो एक बार इसको हम लोग रीड करते हैं। तो क्या दिया है, ये आपका रफ फिगर था, इसको अलग ही रखो। Construct triangle P, P Y Q such that P Y कितना है 6.3 सेंटीमीटर, वाई क्यू है 7.2 और पी क्यू है 5.8 सेंटीमीटर, ठीक है। फिर यहाँ पे रेशियो दिया है सिक्स अपॉन फाइव, यानी Y Z upon Y Q which is equal to six upon five. तो फिर हमें यहाँ पे ट्रायंगल्स बनाने हैं, अ, एक्स वाई जेड के similar triangle P Y Q. तो एक बात तो हमको पता है कि हमारा जो ट्रायंगल है वो ऐसा ही बनेगा। ऐसे कैसे मैंने बोल दिया है ना, ऐसे कैसे बोल दिया। तो यहाँ पे देखो इसमें जो वर्टेक्स है ना बच्चों, वो देखो एक वर्टेक्स यहाँ पे कॉमन है, तो जब भी कॉमन वाला रहता है ना तो आपका फिगर कुछ ऐसा ही बनता है, ठीक है। ये बात तो पक्की है, ऐसा ही बनेगा। तो चलो फिर डायरेक्टली बनाते हैं ना, रफ फिगर बना लिया जाए एक बार, चलिए बना ही लेते हैं। तो यहाँ पे देखो रफ फिगर मैं आपको बना करके बताती हूँ। देखो बच्चों इसमें कॉमन क्या है, y कॉमन है ना, तो y आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अब कौन सा ट्रायंगल बड़ा होगा कौन सा छोटा होगा इसका पता आप कैसे लगाएंगे, तो यहाँ से पता चलेगा, ठीक है। देखो इन दोनों में से बड़ा नंबर कौन सा है बच्चों, सिक्स है, ठीक है। और ये सिक्स के सामने क्या है, वाई जेड, तो जेड किस में आ रहा है, कौन से वाले ट्रायंगल में आ रहा है, ये वाले ट्रायंगल में आ रहा है ना, एक्स वाई जेड। तो वाई तो हमने ले लिया है, तो एक्स और जेड यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अभी इधर क्या आएगा, तो हमने एक्स जेड लिया ना, तो यहाँ पर हमें लिखना होगा पी और क्यू, ठीक है। याद रखो जैसे इसको लिख रहे हो वैसे ही आपको इसे भी लिखना है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक्स और जेड, एक्स जेड लिखा ना, तो आपको ऐसे ही लिखना है पी क्यू, यहाँ पे लिख दीजिएगा पी क्यू, ठीक है। अब जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसे आप लिखिए। पी वाई कितना है, 6.3 सेंटीमीटर, यानी पी से लेकर के वाई तक है 6.3। फिर वाई क्यू कितना है, 7.2 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ 7.2। फिर पी क्यू, पी क्यू मतलब ये है आपका 5.8 सेंटीमीटर, ठीक है ना। और यहाँ पे ये रेशियो दिया गया है। चलो इतनी इन्फॉर्मेशन काफ़ी है हमारा ट्रायंगल बनाने के लिए। तो सबसे पहले क्या बनाएंगे बच्चों, बेस बनाएंगे 7.2 सेंटीमीटर का। तो आप लोग स्केल ले लीजिएगा और 7.2 सेंटीमीटर का बेस यहाँ पर बनाइएगा, ठीक है। देखिए ऐसे यहाँ पे रखो, यहाँ से शुरुआत करी, यहाँ पे 7.2 आ गया और इसको थोड़ा एक्सटेंड कर दीजिएगा। क्यों एक्सटेंड करना है, मैंने बताया था ना, ये वाला जो पॉइंट Z है वो भी तो इसी लाइन पे आएगा, इसके लिए पहले से ही इसको एक्सटेंड कर दो, ठीक है। यस, यहाँ पे सपोज करो आता है Y और यहाँ पर Q हम लोग ले लेते हैं। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, 7.2 सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पे सेंटीमीटर मैंने मिटा दिया था ना, लिख देती हूँ। चलो अभी इसमें देखो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है, मतलब y से लेकर के p तक का डिस्टेंस कितना है, 6.3 सेंटीमीटर। तो अभी आप क्या करोगे, आपका ये जो कंपास है ना बच्चों, ये ले लीजिएगा और इसमें आपको 6.3 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है। कितना, 6.3 सेंटीमीटर, ठीक है। तो जहाँ पे भी आता रहेगा आप वहाँ पर इस तरीके से आर्क बनाइएगा, ठीक है। इधर रखिएगा, इधर इधर रखना है, एक आर्क लगा देना है, ठीक है। तो मेरा आर्क सपोज करो आता है 6.3 है ना, तो थोड़ा ये पास में ही रहेगा, जी हाँ ऐसे कुछ रहेगा, ठीक है। फिर उसके बाद ये देखो, और यहाँ से यहाँ तक कितना है, 5.8 सेंटीमीटर। तो अब आपको कंपास में फिर से 5.8 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है और इसे रखना है यहाँ पर, फिर एक आर्क आप इस तरीके से लगा दीजिए। चलिए लगा लीजिए, हम भी लगा लेते हैं। हमारा आर्क कुछ ऐसा आया है ऐसे, और यहाँ से जब लगाया तो ऐसे आ गया, ठीक है। और फिर हम क्या करेंगे बच्चों, तो देखो ये जो हमको इंटरसेक्शन पॉइंट्स मिले हैं ना, मतलब ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट मिला है, इसको यहाँ से और इसको यहाँ से हम लोग ज्वाइंट कर देंगे, ठीक है। ये पॉइंट कौन सा है बच्चों, तो ये हमें मिला है पॉइंट P, ठीक है। और इसको थोड़ा एक्सटेंड कर देते हैं क्योंकि वो जो x है ना वो इधर ही आने वाला है ना, तो इसको पहले से ही हम बढ़ा देते हैं, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस कितना है लिख दो इधर, 6.3 सेंटीमीटर, ठीक। और ये कितना है, 5.8 सेंटीमीटर, यस ये भी हमने लिख दिया। अब हमें क्या करना है बच्चों, तो ये एक्स जेड हमको चाहिए, तो ये कैसे मिलेगा, यहाँ पर अभी हमको एक एक्यूट एंगल बनाना पड़ेगा, है ना, 90 डिग्री से कम का एंगल। ये लीजिए बच्चों, हमने बना दिया। अब क्या करना होगा, तो यहाँ पर रेशियो देखिएगा, दोनों में से बड़ा कौन सा है, सिक्स बड़ा है ना, तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो लाइन है इसको छः इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। तो इसके लिए हमें ज़रूरत पड़ेगी किसकी, कंपास की। तो इसमें आप छोटा सा डिस्टेंस ले लीजिए, ठीक है, अपने हिसाब से आप बड़ा छोटा कर सकते हो, कोई फिक्स नहीं है, कितना भी ले सकते हो, पर ज़्यादा बड़ा मत लेना, इतना ही, मतलब इतना लोगे तो चलेगा, ठीक है। फिर आप इधर रखिए और एक आर्क इधर लगा दीजिए, फिर इसको हिलाना डुलाना नहीं है, सेम डिस्टेंस का। ये दो हो गया, ये तीसरा, फिर देखो यहाँ से ये चौथा, फिर ये पांचवा, अरे ये देखो मेरा सरक जाता है बार बार, और ये हो गया छठा। छः हुए कि नहीं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ओके, छः पार्ट में हमने इसको डिवाइड कर दिया, ठीक है। यहाँ पे क्या था? वाई था ना, तो इधर अभी हम लोग वाई वन, वाई टू इस तरीके से इसकी नेमिंग कर देते हैं। ये हो गया Y one, Y two, Y three, ठीक है ना, वाई फोर, फिर ये वाई फाइव और ये हो गया वाई सिक्स। ओके, समझ गए। अब देखो बच्चों, ये जो पॉइंट क्यू है ना, इसको हम लोग किससे ज्वाइन करेंगे, तो ये हमें कैसे पता चलेगा? यहाँ से पता चलेगा। ये देखो, ये जो वाई क्यू है ना, वो इसी ट्रायंगल में आ रहा है बिल्कुल, और इसके सामने क्या लिखा है? फाइव, यानी वाई फाइव, और इसको हम लोग ज्वाइन कर देंगे, ठीक है, इस तरीके से। यहाँ पे क्यू ले लेते हैं, चलो अभी ज्वाइन करते हैं, ठीक। और अब हमें क्या करना है, देखो इसके सामने क्या था? सिक्स है ना, वाई जेड के सामने क्या था बच्चों? सिक्स। तो ये जो जेड पॉइंट है ना, ये हमको कैसे मिलेगा, क्या करना होगा, तो अभी आप लोग ये कंपास ले लीजिएगा और यहाँ पे रखो, कहाँ पे रखोगे? यहाँ पर, ठीक है। और फिर इस तरीके से एक आर्क लगा दो, यहाँ पे एक आर्क लगा दो, तो हमारा आर्क कुछ ऐसा आएगा। फिर इसको इधर रखो और इस तरीके से एक आर्क लगा दो, तो आपका आर्क कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। फिर क्या करना है, इसको बड़ा या छोटा आप कर सकते हैं। फिर यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस मेज़र कीजिएगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस मेज़र करो और फिर इस आर्क पे रखना, ये वाले आर्क पे, ठीक है, और एक आर्क इस तरीके से लगा दीजिए। ये लीजिए, हमने लगा दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे बच्चों, तो ये वाई सिक्स और इसको ज्वाइंट करती हुई एक लाइन खींच देंगे। ये देखो क्यू बीच में आ गया ना, चलो क्यू तुम इधर आ जाओ, हम्म यस, ये देखो ये जो लाइन है ना बच्चों, ये क्या है, पैरेलल है ये वाली लाइन के, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कौन सा पॉइंट मिला, पॉइंट जेड मिला। अब क्या करना होगा, तो अब हमें पॉइंट एक्स चाहिए, ये कैसे मिलेगा, तो फिर से आपको कंपास ले लेना है और फिर से आपको वही काम करना है। देखो आप यहाँ पे एक आर्क लगा दो, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इस प्रकार से, ठीक है। फिर इसको हिलाना मत, अब यहाँ पे रखो और एक आर्क लगा दो इस तरीके से, तो जो हमारा आर्क है कुछ यूँ रहेगा, ठीक है। इसको थोड़ा और बढ़ा देते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस आप मेज़र कीजिएगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक का, ऐसे किया, अरे ठीक है, मैंने तो मेज़र कर लिया। फिर यहाँ पे रखना, कहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं। और एक आर्क इधर लगा दो, ये लीजिए हमने ये आर्क लगा दिया। आप क्या करेंगे, तो Z और ये वाले पॉइंट को ज्वाइंट करती हुई एक लाइन खींच देंगे ऐसे, कैसे, ऐसे, ठीक है, हाँ ये देख लीजिए। तो ये हमको कौन सा पॉइंट मिला, यहाँ पे मिला एक्स, समझे कि नहीं। तो देख लीजिए बच्चों आपका ट्रायंगल बन करके तैयार हो चुका है, है ना। तो ऐसे ही करना है। फाइनली आपका जो क्वेश्चन नंबर एट है ये भी कंप्लीट हुआ और इसी के साथ ही चैप्टर नंबर फोर हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। दोनों प्रैक्टिस सेट्स भी मैंने करवा दिया है और जो आपका प्रॉब्लम सेट है वो भी मैंने करवा दिया, ठीक है बच्चों। और सुनो आप लोग को बताती हूँ, आपके जो आगे के चैप्टर्स हैं ज्योमेट्री के वो भी कंप्लीट हो चुके हैं, प्रैक्टिस सेट और प्रॉब्लम सेट, ठीक है। तो कोई भी वीडियो आप लोग को चाहिए तो आप लोग सीधे सीधे प्लेलिस्ट में जाइएगा, ठीक है। हर एक लेसन के लिए अलग से प्लेलिस्ट बना हुआ है, तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप लोग वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। और आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा और अगर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो चलिए अभी मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Okay, good bye everyone.